तो ये देखिए, सुन रहे हैं आवाज़? मैं बिल्कुल आपको तोड़ के नहीं दिखाने वाली, मैं आपको यहाँ पे देखिए चिप्स मैं सारे प्लेट में डाल रही हूँ और आवाज़ सुनिए, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं इंस्टेंट चिप्स के आलू। तो चलिए फिर देखते हैं कैसे बनाए जाते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है कच्चा आलू, सबको पता है इंस्टेंट है तो कच्चे आलू से ही बनेगा। और ऐसे आपको गोल गोल थोड़े बड़े साइज़ में, मीडियम साइज़ के आलू लेने हैं। और यहाँ देखिए मैंने इनको गोली साइज़ में लिया है, धो लिया है। इनको छील के मैं अब पानी में रख लूँगी। तो यहाँ मैं देखिए छील लेती हूँ और यहाँ पानी में मैंने इनको रख लिया है। अब यहाँ पे हम कर लेते हैं इसको स्लाइसेस में कट। तो ये देखिए स्लाइसेस में यहाँ पे ले रही हूँ स्लाइसर और यहाँ पे मैं चिप्स काटना शुरू कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप डिज़ाइन वाले भी जो आजकल वो डिज़ाइन होते हैं अंदर, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपको दिखाती हूँ मैं, ये देखिए इस साइज़ में आपको यहाँ पे आलू को काटना है। अब यहाँ पे देखिए सारे आलू जो हैं मैं इसी तरीके से काट के यूज़ करूँगी। इससे क्या होगा ना, गोल आलू लेने से एक साइज़ में ही चिप्स कटेंगे और ये नहीं कि पहला स्लाइस छोटे छोटे निकलेगा। तो ये देखिए सारे आलू को मैंने यहाँ पे काट लिया है और अब इनको मैं कई बार पानी से धो के स्ट्रेनर में रख लूँगी। तो यहाँ पे देखिए इनको अब धो लेते हैं अच्छे से आलू को, ताकि इनका जो ये स्टार्च है वो निकल जाए। तो बस अब इनको धो लिया मैंने और स्ट्रेनर पे रख लिया है। देखिए आलू यहाँ पे छन्नी में रखा है मैंने। और अब इन्हें यहाँ पे देखिए मैंने एक किचन टॉवल ले लिया है। इस पर आलू को इस तरीके से फैला लेंगे, थोड़े थोड़े बैचेस में आलू इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे और इसको इस किचन टॉवल से ना अच्छे से यहाँ पे हम रब कर लेंगे, इस तरीके से पोंछ लेंगे ताकि जो इसका एक्सेस वाटर है ना वो यहाँ पे वो सोक कर ले। तो यहाँ पे इसी तरीके से आप यहाँ पे कर लें सारे आलूओं को, बहुत जल्दी से ये हो जाएगा। आप इसके लिए कॉटन का टॉवल यूज़ करें और यहाँ पे अच्छे से इसको पो, पोंछ लें और अगर हो सके तो इसको 10 मिनट के लिए फ़ैन के नीचे भी रख दें। इससे क्या होगा, जो इसका बिल्कुल मॉइस्चर है ना वो सूख जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं इनको पोंछ ले रही हूँ। अच्छे से पोंछने के बाद ना ये बिल्कुल ही सूख जाएंगे। और अगर आप चाहें तो जैसे मैंने बोला है फ़ैन के नीचे 10 मिनट रख देंगे तो और आपके लिए बढ़िया रहेगा, क्योंकि कुछ कुछ आलू में थोड़ा सा मॉइस्चर रह जाता है। तो यहाँ पे अब आपका जब भी इंस्टेंट खाने का मन कर रहा हो ना तो ऐसे आप ये चिप्स बना सकते हैं। ऑयल यहाँ पे मैंने लिया है और यहाँ पे ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा करेंगे ना तो ये डालते ही एकदम से लाल होने शुरू हो जाएंगे, तो थोड़ा इनको फ्राई होने में टाइम लगेगा। और यहाँ पे इस तरीके से करछी से इसको इस तरीके से चलाते रहेंगे बीच बीच में और अच्छा सा एक कलर आने तक, एक क्रंच आने तक इसको करेंगे। जब ये बबल्स आना बंद हो जाएंगे ना तब हम ये चिप्स ना निकाल लेंगे। तो ये देखिए इनको अलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पे हम इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू को इसी तरीके से आपको फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा ये नहीं कि हाई फ्लेम पे कर दिया और बहुत तेज़ गर्म ऑयल है, इससे क्या होगा आलू ना जल जाएंगे और बिल्कुल भी वो फिर स्वाद नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए एक बार के जो ये चिप्स फ्राई होने में पाँच मिनट लग जाता है, क्योंकि मीडियम फ्लेम पे फ्राई होंगे, हल्का हल्का इसमें कलर आना शुरू होगा। तो इसी तरीके से यहाँ पे देखिए मैं सारे जो आलू हैं उनको फ्राई करके निकाल लूँगी। अब यहाँ देखिए ये चिप्स जो हैं फ्राई हो गए हैं, बबल्स आने भी कम हो गए हैं, इनको निकाल लेते हैं। देखिए बिल्कुल भी बबल्स नहीं है कढ़ाई में। तो इसी तरीके से हमें सारे आलू जो है वो फ्राई करके निकाल लेने हैं। तो इनको डाल लेते हैं प्लेट में। और आप ये व्रत में भी यूज़ कर सकते हैं। आप जब नवरात्रों के व्रत यूज़ कर रहे हैं तो आप उसमें ये यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो आलू देखिए यहाँ मैं निकालती जा रही हूँ और यहाँ पे अब मैं इसको देखिए थाली में डाल रही हूँ। आवाज़ ही बहुत बढ़िया है। थोड़ा सा नमक इस पर स्प्रिंकल कर दे रही हूँ, सेंधा नमक मैं डाल रही हूँ क्योंकि व्रत में भी इसको खा सकते हैं। और चाहे तो इसमें काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं और अगर आप व्रत नहीं कर रहे हैं तो इस पर लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये चिप्स देखिए बनके तैयार है इंस्टेंट चिप रेसिपी। अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे को कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना।